और अब इस वक्त की बड़ी खबर दिल्ली विदान सभाद चुनाव से जूड़ी आमादनी पार्टी ने दिल्ली विदान सभाद चुनाव के लिए अपने सभी 70 उमीदवारों की लिस्ट जारी कर दी है आम आदनी पार्टी ने मौझूदा 46 विधायकों को दोबारा टिकट दिया है 46 विधायक एक बार फिर से चुनाव के मैदान में अश्वनी गुपता जादा जानकारी के साथ अश्वनी किनके टिकट कटे कौन कौन से नए चेहरे कई नए चेहरे इस बार दिखाई पढ़ेंगे पंकच पुषकर तिमारपुर से जो विधायक से उनको टिकट नहीं मिली है इसके लावा आदा शास्त्री जो दौर्का से उनको टिकट नहीं मिली है इसके लावा कई ऐसे चेहरे हैं जो कि दूसरी पार्टियों से आम आदनी पार्टी में आए है जो कि मट्या मैल से इनको टिकट दी गई है इसके लावा महाबल मिश्रा के बेटे विनाय मिश्रा जो अभी और इसी को लेकर मनिश से सौधिया क्या रहे हैं जरा आपको सुनवाते हैं दिल्ली के चुनाव के लिए अभी आमादी पार्टी की पॉलिटिकल अफेस कमेंटी की बैठक हुई और उस बैठक में दिल्ली की सभी 70 रुधानसवा सीटों पर संभावित उमीदवारों के बारे में चर्चा हुई और सभी 70 की 70 सीटों के लिए उमीदवारों की लिस्ट अप्रूव कर दी है पॉलिटिकल अफेसर कमेंटी ने अशुनी मनीश सौधिया को आमने सुना सभी उमीदवारों के लिस्ट जारी कर दी है और आमादनी पार्टी पहली पार्टी इस त्रिकोणी है मुकाबले में बीजेपी कॉंग्रेस आप में जिसने अपने सभी उमीदवारों के लिस्ट जारी कर दी है काफी confident नजर आ रही है पार्टी देखिए इसके पहले भी जब चुना हुए तो लोगस्वाद चुनाव में तो आमादनी पार्टी ने काफी पहले ही जो उमीदवार थे उनकी लिस्ट जारी कर दी है यह इस बार भी ऐसी ही उमीद की जा रही थी कोशिश यही की जा रही है कि आमादनी पारटी यह चाहती है कि जितने भी उम्मीदवार है उनको अपने इलाके में जादा वक्त मिले प्रचार की कई उम्मीदवार ऐसे हैं जो इस बार नए है इसलिए उनको जादा वक्त देने के लिए अपसे अर्विन केजरिवाल एक बार फिर से नई दिल्ली से और जो सरकार में मंतरी हैं क्या वो जितने भी मंतरी हैं उन सब को दुबारा से टिकेट दे गई है इसके अलावा जो बाकि कई उम्मीदवार ऐसे भी हैं आव जैसे अमान तुल्ला खान ओकला से उनको भी दुबारा से टिकेट दी गई है और कई नए चेहरे भी इस बार देखने को मिलेंगे हाला कि महाबल मिश्रा के बेटे को लेकर काफी चर्चा हो रही थी अब जानकारीा रही कि दुबार का से टिकेट है अब विनाय मिश्या, जो कि मावल मिश्या के बेटे हैं, उनको टिकट दी गी है, लेकिन मैं आपको बता दू कि टिकट बटवारे को लेकर के कही ना कहीं सुकुबगाहट और अंदर यंदर फोड़ी बहुत बागावाज शुरू हो गई थी, कुछ विधायक पहले से ही विर दिया गया है, जी, देखी, कोशिश यही की गई है, कि ज़्याद से ज़्यादा लोगों को खास कर आम आदनी पार्टी का ये कहना है, कि उन्होंने एक सर्वे कराया था, सभी विधान सभा में और जितने भी उमीदवार हैं, उनको लेकर के लोगों से फीडबैक लिया गय है, अगर विधायक को लेकर के लोगों के मन में गुस्टा है, लोग नाराज हैं उसके काम से, तो उसको टिकट नहीं दी गई है, और आम आदनी पार्टी का साब्साफ यही कहना है, कि पंद्रा मौझूदा विधायकों के टिकट कटे हैं, सभी सतर सीटों के लिए अपने चुनावी उमीदबारों के लिस्ट आमादनी पार्टी के तरफ से जारी कर दी गई है, पहली ऐसी पार्टी दिल्ली में जिसने सभी सतर सीटों के लिए अपने केंडिडेट की लिस्ट जारी कर दी है, अरवन केजरिवाल नई दिल्ली से एक बार फिर से, मनीर से सौधी ए झाल